ISO wheel की जो मैंने ट्रिक याद किया था वो आपको मैं सिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स इस ट्रिक को। इस ट्रिक को सीखने के बाद आपसे कभी भी नहीं भूलेगा ISO। अब ग्राइंडिंग से, तो अब ग्राइंडिंग से बाय बाय, मतलब अब हमने ट्रिक को याद कर लिया, अब हम ग्राइंडिंग से बाय बाय कर लेते हैं। Hello everyone, welcome to my YouTube channel MechEngg Talks. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ISO code सिखाने वाला हूं। जो अपना एक ग्राइंडिंग व्हील होता है उसका एक ISO code होता है। उस कोड को हमको एग्जाम में हमेशा उससे क्वेश्चन आता है। उस कोड में कहाँ पे हमारा वन टाइप होता है, कहाँ पे हमारा एब्रेसिव होता है, कहाँ पे ग्रेन साइज होता है, उसको हमेशा हमको याद होना चाहिए, क्योंकि उससे एग्जाम में हर बार क्वेश्चन आता है। आपको एक ऐसा कोड दे देगा और आपसे पूछ लेगा इसमें कौन सा हमारा बॉन्ड टाइप है। तो इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, एक डिटेल में मैंने फुल वीडियो इसको अपलोड किया हुआ है। इस वीडियो में खाली हम ट्रिक सीखने वाले हैं और इस ट्रिक को सीखने के बाद कभी भी आपसे ये नहीं भूलेगा कि अपना ISO code क्या है, ग्राइंडिंग व्हील में कौन सी चीज़ कहाँ पे है, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इस ट्रिक को मैंने अपने लिए याद किया था, तो वो ये ट्रिक मैं आज आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। देखो, जो अपना एक व्हील होता है उसमें अगर देखा जाए नॉर्मली 7 इसमें कोड होते हैं, ठीक है। 7 लेटर्स का हमारा एक व्हील होता है, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। जनरली अगर देखें, अगर एक प्रॉपर व्हील की बात करें तो उसमें 7 लेटर्स का कोड होता है, ठीक है। अगर तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट, 7 लेटर्स का एक कोड होता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट अगर हम बात करें तो actual designation have alphabet at start and end. देखो, जो अपना 7 का होता है, अगर उसमें हमको 6 ही दिया हुआ है, मतलब मान लो उसमें हमको 1 से लेके 6 ही दिया हुआ है या 2 से लेके 7 दिया हुआ है, तो हमेशा ये याद रखना है कि ग्राइंडिंग व्हील का जो ISO code होता है उसमें फर्स्ट और लास्ट लेटर अगर न्यूमेरिकल है, मतलब जैसे कि आप देख रहे हैं ये फर्स्ट वाला लेटर और ये लास्ट वाला लेटर, ठीक है, ये दोनों अपने न्यूमेरिकल लेटर्स हैं। तो अगर वह लेटर न्यूमेरिकल होता है तो वह मतलब एक जो मैन्युफैक्चर है ये उसका कोड है, ठीक है। तो हमको इस वाले से, फर्स्ट वाले से और लास्ट वाले से कुछ मतलब नहीं होता, ठीक है। अगर फर्स्ट और लास्ट न्यूमेरिकल है तो हमको उससे कुछ लेना देना नहीं। हमको क्या लेना देना है कि अपना ग्राइंडिंग व्हील का स्टार्टिंग अल्फाबेट से हो और एंडिंग भी उसकी अल्फाबेट से हो, ठीक है। स्टार्टिंग भी अल्फाबेट से हो रही, एंडिंग भी अल्फाबेट से हो रही, तो अपने को ये ध्यान रखना है। तो ये अपना 1 2 3 4 5, तो मेन जो है अपना ग्राइंडिंग व्हील में 5 लेटर्स खाली होते हैं। एग्जाम्पल आपको देता हूँ, मान लो एग्जाम्पल में आपको ऐसा कोड देता A46M4R24, ठीक है। तो आपको 1 2 3 4 5 6 6 कोड्स का दिया हुआ ISO code, ठीक है। आपने को ये देखना है कि फर्स्ट में और लास्ट में हमेशा अल्फ़ाबेट होना चाहिए। तो हमने फर्स्ट में पकड़ा अल्फ़ाबेट मिला और लास्ट में हमको अल्फ़ाबेट मिला, और ये अपने कुछ उसका नहीं है, काम का नहीं है। अगला एग्जाम्पल मान लो यहाँ पे ऐसा ना होता, यहाँ पे देता 56 यहाँ लिखा होता, तो यहाँ पे फर्स्ट में लास्ट में अल्फ़ाबेट है और फर्स्ट में अल्फ़ाबेट ले लेंगे, इसको हम यहाँ से काट देंगे, क्योंकि अगर फर्स्ट में और एंड में न्यूमेरिकल होता है तो वो हमारा मैन्युफैक्चर का कुछ सिंबल होता है, हमको उससे कोई मतलब नहीं होता, ठीक है। तो अब अभी आपने ये सीखा कि ISO grinding wheel का जो ISO code होता है उसमें ओनली 5 लेटर्स मेन होते हैं, ठीक है। 1 2 3 4 5, 5 लेटर्स मेन होते हैं और उसकी स्टार्टिंग और एंडिंग हमेशा अल्फ़ाबेट से होना चाहिए। इतना आपने सीख लिया ना, इतना आपने सीख लिया आपका। अब जो बताऊंगा, जो कोड मैं आपको अब सिखाने वाला हूँ, जो ट्रिक आपको अब सिखाने वाला हूँ, उसी ट्रिक से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। देखो तो आपको ये पता चल गया कि 7 लेटर्स का होता है, ठीक है, लेकिन उसमें एक्चुअली जो होता है अल्फ़ाबेट होगा स्टार्टिंग में और एंडिंग में, ठीक है। तो अपना इससे क्या होगा, अपना खाली 5 लेटर्स का वर्ड मिलता है, मतलब 5 लेटर्स का कोडिंग होती है, 1 2 3 4 5, ठीक है। अब आता है अपना ट्रिक का टाइम। अब देखते हैं कि ISO wheel की जो मैंने ट्रिक याद किया था वो आपको मैं सिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स इस ट्रिक को। इस ट्रिक को सीखने के बाद आपसे कभी भी नहीं भूलेगा ISO coding of grinding wheel, ठीक है। देखो अब मैं आपको ट्रिक लिख के दिखाता हूँ, इसको हम याद करना है कैसे। पहला मतलब 5 होता है तो अपने को 1 2 3 4 5 ये अपने को याद रखना है, ठीक है। तो क्या क्या रखना है, तो अब ग्राइंडिंग से, तो अब ग्राइंडिंग से बाय बाय, मतलब अब हमने ट्रिक को याद कर लिया, अब हम ग्राइंडिंग से बाय बाय कर लेते हैं, ठीक है। आपको ISO का कोड याद हो गया है तो उसका ट्रिक मैंने क्या बनाया था, तो अब ग्राइंडिंग से बाय बाय, ठीक है। इसका क्या मतलब होगा, देखो इसका क्या मतलब होगा, यहाँ से टी निकला, यहाँ से ए निकला, यहाँ से जी निकला, यहाँ से एस निकला और यहाँ से बी निकला, ठीक है। तो ये हो गया टी, ये हो गया ए, ये हो गया जी, ये हो गया एस, ये हो। देखो जिसको ट्रिक अच्छा लगे वही याद करो, जिसको ट्रिक नहीं अच्छा लगता याद करना वो अपना अच्छे से याद कर लो। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, लेकिन एग्जाम टाइम में आदमी भूल जाता है, इसीलिए मैंने इसको अपने लिए याद किया था। अगर आपको ये ट्रिक लेना है, याद करना तो प्लीज़ याद कर लीजिएगा, नहीं तो वीडियो को इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। लेकिन बहुत ही अच्छा ट्रिक है, भूलेगा नहीं। तो अब ग्राइंडिंग से बाय बाय, क्योंकि हमको ISO code याद हो गया, तो अब ग्राइंडिंग से बाय बाय, ठीक है। टी मतलब क्या था फ्रेंड्स, मैंने बताया था टाइप, ये था टाइप, मतलब अब्रेसिव का टाइप, हमारा किस टाइप का अब्रेसिव है, ठीक है, ये अपना अब्रेसिव का टाइप हो गया। ए से क्या था फ्रेंड्स, अब्रेसिव का ग्रेन साइज, अब्रेसिव का ग्रेन साइज, अब्रेसिव का ग्रेन साइज, ठीक है। ये हो गया आपका अब्रेसिव का ग्रेन साइज, ये हो गया आपका अब्रेसिव का टाइप, टी से टाइप, ए से अब्रेसिव का ग्रेन साइज, जी से आपका हो जाएगा ग्रेड, एस से आपका हो जाएगा स्ट्रक्चर, और इससे बी से आपका हो जाएगा बॉन्ड, बॉन्ड किस टाइप का हमारा बॉन्ड है, ठीक है। इसको मैंने अच्छे से सेपरेट वीडियो में ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ। तो फ्रेंड्स ठीक अच्छा लगा ना। तो अब ग्राइंडिंग से बाय बाय, टी मतलब टाइप क्या, अब्रेसिव का टाइप क्या है हमारा, ए मतलब अब्रेसिव का ग्रेन साइज क्या है हमारा, ग्राइंडिंग जी से मतलब अब्रेसिव ग्रेड कौन सा है, एस से मतलब अब्रेसिव का स्ट्रक्चर क्या है, बी से अब्रेसिव का बॉन्ड टाइप क्या है। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ कि जो अपना इसका क्या मतलब है, अब्रेसिव का टाइप का क्या मतलब है। यहाँ पे टाइप का मतलब है जैसे ए से होता है, ए से हमारा होता है एल्युमिनियम ऑक्साइड, एल्युमिनियम ऑक्साइड, सी से हमारा होता है सिलिकॉन कार्बाइड, सिलिकॉन कार्बाइड, ठीक है। और ग्रेन साइज की बात करें तो ग्रेन साइज आपका होता है coarse, coarse, medium, coarse, medium, fine and very fine, ये आपके ग्रेड्स होते हैं, ठीक है। और ये आपके होते हैं ग्रेन साइज। और ग्रेड की बात करें तो ग्रेड आपका होता है सॉफ्ट, सॉफ्ट होता है, ग्रेड आपका मीडियम होता है और ग्रेड आपका हार्ड होता है, ठीक है। इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो आपका स्ट्रक्चर ओपन होता है या डेंस होता है, ठीक है। बॉन्ड टाइप की बात करें तो बॉन्ड आपका वी से विट्रीफाइड होता है, वी से विट्रीफाइड होगा आपका, आर से रबर होगा आपका, ठीक है। ई से आपका शिलैक होगा, ई से आपका शिलैक होता है, बी से आपका रेजिनॉइड होता है, रेजिनॉइड होता है, और एस से आपका सिलिकेट होता है, ठीक है। तो इसका मैंने पूरा डिटेल में वीडियो अपलोड किया हुआ है, जिसमें मैंने आपको इन सभी को डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो ये वीडियो खाली ट्रिक का था, तो I hope आपको ट्रिक याद हो गया होगा। अगर आपको ऐसे दिया एग्जाम में, आपको ध्यान रखना है कि फर्स्ट अगर न्यूमेरिकल उसको काट देना है, लास्ट न्यूमेरिकल उसको काट देना है, तो फर्स्ट में बचेगा अल्फ़ाबेट, लास्ट में बचेगा अल्फ़ाबेट, बस लिख देना है। क्या लिखना है यहाँ पे, ग्राइंडिंग व्हील को लिखना है। पूछेगा आपसे, पूछेगा इसमें से कौन सा ग्रेड है, तो बस लिखना है तो अब ग्राइंडिंग से बाय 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 बाय। तो टी हो गया एब्रेसिव का टाइप। ये हमको इंडिकेट करता है किस टाइप का एब्रेसिव है, ये हमको इंडिकेट करता है एब्रेसिव का ग्रेन साइज, ये हमको इंडिकेट करता है एब्रेसिव का ग्रेड क्या है, ये इंडिकेट करेगा हमको एब्रेसिव का स्ट्रक्चर क्या है, और ये इंडिकेट करेगा हमें एब्रेसिव का बॉन्ड क्या है। आज से मैंने क्या बताया आपको, आज से बताया मैंने आपको रबर बॉन्ड, ये आपका रबर बॉन्ड है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करिएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। मिलते हैं आपसे ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.